नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि ब्रेस्ट साइज को किस तरह से हम बढ़ा सकते हैं, कौन से ऐसे अलग-अलग तरीके यूज होते हैं ब्रेस्ट साइज को इंक्रीज करने में, और सीखेंगे BREAST ENLARGEMENT के बारे में डिटेल में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं कि कौन से ऐसे अलग-अलग रीजंस होते हैं कि जिसके कारण ब्रेस्ट साइज जो है इंक्रीज नहीं होती, कौन से ऐसे हम सेफ तरीके यूज़ कर सकते हैं कि जिससे आप ब्रेस्ट के साइज जो है वो बढ़ा सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं BREAST ENLARGEMENT के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग-अलग बीमारियों के बारे में, अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के बारे में, दवाइयों के बारे में, उनके यूज़ के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं BREAST ENLARGEMENT के बारे में। तो उससे पहले मैं आपको ब्रेस्ट के बारे में कुछ बता दूं कि ब्रेस्ट का जो मेन काम होता है कि जो लैक्टेशन पीरियड होता है उसके दौरान मिल्क प्रोडक्शन करने का और उसको सिक्रेट करने का जो है वो काम होता है, और उसके लिए अलग-अलग ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है ब्रेस्ट के अंदर। तो यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर देख रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग टू मैं आपको समझा दूं कि ये जो आप पर्पल कलर का जो एक भाग देख रहे हैं, ये जो पूरा पर्पल कलर का है, तो उसको मिल्क ग्लैंड कही जाती है कि जो, अ, मिल्क को तैयार करने में जो है वो हेल्प करती है। और ये मिल्क डक्ट होती है कि जो निपल्स के साथ जो है वो कनेक्टेड होती है कि जो मिल्क को सिक्रेट करने में जो है वो मदद करती है। उसके अलावा जो पार्ट आप देख रहे हैं कि जो येलो कलर का जो पूरा भाग आप देख रहे हैं वो खासकर फैट होता है। तो ब्रेस्ट की जो साइज होती है वो मेनली डिपेंड करती है कि उसके अंदर कितने अमाउंट में फैट जो है वो प्रेजेंट है। बाकी जो उसका प्राइमरी जो स्ट्रक्चर होता है वो स्पेशली मिल्क प्रोडक्शन के लिए जो ग्लैंड्स होती है उसका होता है। तो अलग-अलग आप उसके अंदर ग्लैंड्स देखो तो फैट होता है, फैट के लिए अलग-अलग टिश्यूज आई होती है, ग्लैंडुलर टिश्यूज होती है, कनेक्टिव टिश्यू, मिल्क प्रोडक्शन के लिए लोब्यूल्स होते हैं, डक्ट्स होती है और लिम्फ नोड और लिगामेंट्स वगैरह उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे जो आप एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं कि ये डायग्राम के अंदर ये पूरा रेड कलर का भाग देख रहे हैं, तो वो जो पूरा एक पोर्शन है कि जिसको हम इमेजिन कर सकते हैं कि इस तरह से जो ग्रेप्स होती है उसका मान लो बंच है, उस तरह का ये पूरा एक भाग होता है। तो ये जो एनाटॉमी जो ब्रेस्ट के अंदर होती है उसका मेन काम होता है मिल्क को प्रोड्यूस करना और उसको सिक्रेट करना कि जब भी लैक्टेशन का पीरियड होता है। और उसके अलावा जो भी भाग आप यहाँ पे देख रहे हैं तो वो होता है फैट का होता है। तो जो, अ, हेल्थलाइन डॉट कॉम के अकॉर्डिंग टू हम देखें तो ब्रेस्ट जो है वो मेनली उसका बाकी का भाग जो है वो फैट टिश्यूज का बना होता है और उसकी साइज़ जो है वो बढ़ सकती है, कम हो सकती है, डिपेंड ऑन कि आपके शरीर में फैट कितना बढ़ रहा है या फिर फैट कितना कम हो रहा है। तो वो बॉडी वेट के साथ भी इंक्लूड होता है कि मान लो आपका बॉडी वेट अचानक से कम हो जाता है तो भी ब्रेस्ट साइज़ जो है वो कम हो सकती है। और बॉडी वेट समझो कि अचानक से बढ़ता है तो उसके अकॉर्डिंग टू भी कुछ लोगों के अंदर समझो कि फैट काफ़ी जमा हो रहा है और बेट ब्रेस्ट की जो टिश्यूज होती है वहाँ पे, तो उसके कारण भी उसकी साइज़ जो है वो बढ़ सकती है। तो अब बात करते हैं कि कौन से ऐसे अलग अलग रीजन है कि जिसके कारण ब्रेस्ट की साइज़ जो है इंक्रीज नहीं होती या फिर ब्रेस्ट की साइज़ आपको स्मॉल फील होती है। तो सबसे पहला एक रीज़न होता है जीनेटिक, मतलब कि जो जीन्स होते हैं वो पेरेंट्स के थ्रू मिलते हैं आपको। तो समझो कि पेरेंट्स में भी या फिर जो आपके फैमिली हिस्ट्री में जो महिलाएं हैं, लेडीज़ है, उनके में भी ये सेम प्रॉब्लम है, तो वो आगे भी आ सकती है। तो ये एक जीनेटिक फैक्टर बनता है स्मॉल ब्रेस्ट के लिए। फिर दूसरा एक रीज़न हम देखें तो सडनली आपका वजन जो है वो कम हुआ है कि अचानक से किसी बीमारी के कारण या फिर आपने कोई से ऐसी हैवी एक्सरसाइज की है तो उसके कारण समझे कि आपका वजन अचानक से कम हुआ है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर जो बॉडी मास इंडेक्स की हम बात करेंगे कि आपका बीएमआई नॉर्मल है तो चलो ठीक है, पर नॉर्मल से नीचे जा रहा है कि आप अंडर वेट में जा रहे हैं, मतलब कि जितने ही आपकी हाइट के अकॉर्डिंग टू जो आपका वजन होना चाहिए वो काफ़ी ज़्यादा कम है, जिसको हम अंडर वेट कहते हैं या फिर उससे भी नीचे आता है, तो सीवियर थिननेस की कंडीशन की जिसको हम कहते हैं दुबलापन की कंडीशन, या फिर आप काफ़ी ज़्यादा पतले हैं, तो ऐसे कंडीशन में भी ये जो है वो कंडीशन प्रोड्यूस हो सकती है। एक और रीज़न देखें तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका बीएमआई समझो कि सीवियर थिननेस में है, 16 से कम है, तो भी ये कंडीशन प्रोड्यूस हो सकती है। मॉडरेट थिननेस में है या फिर नॉर्मल से नीचे आपका बीएमआई है। फिर एक रीज़न ये है कि जो पुबर्टी का जो फेज़ होता है कि जब से फर्स्ट टाइम पीरियड शुरू होता है जिसको हम मीनार्की कहते हैं, तो उसके बाद जो रिप्रोडक्टिव एज होती है उस दौरान एस्ट्रोजन का लेवल जो है वो शरीर में चेंज होता रहता है। पर जो मेन पुबर्टी का पीरियड होता है तो उस दौरान जो है वो जितना एस्ट्रोजन सीक्रेट होना चाहिए वो समझे कि प्रॉपर एस्ट्रोजन नहीं बन रहा, या फिर जो जैसे जैसे एज के अकॉर्डिंग टू एस्ट्रोजन प्रॉपर आपके शरीर में होना चाहिए वो ना हो तो भी ये कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस होती है। फिर माइक्रोमास्टिया की जो हम कंडीशन कहते हैं कि मेडिकल टर्म्स में कि जिसको माइक्रोमास्टिया कहते हैं, तो ये भी एक रीज़न बनता है स्मॉल ब्रेस्ट के लिए। फिर माल न्यूट्रिशन की जो हम बात करते हैं कि आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन ही नहीं मिला, बिकॉज वहाँ पे जो जैसे मैंने आपको एनाटॉमी उसकी दिखाई तो जो फैट है तो फैट समझो कि प्रॉपर जमा नहीं होता, तो फैट जमा ना होने का एक रीज़न ये भी हो सकता है कि आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है, कि बिकॉज जो ब्रेस्ट की टिश्यूज़ वगैरह होती है, ग्लैंड्स जो होती है, उनको डेवलपमेंट के लिए प्रॉपर न्यूट्रिशंस की ज़रूरत होती है, पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है, पर आपको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा, तो न्यूट्रिशन ना मिलने के कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो एक इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ पे आपको मैं सबसे पहले समझा दूँ आगे ट्रीटमेंट के तरीके समझने से पहले, तो जो ब्रेस्ट की जो साइज़ होती है उससे ब्रेस्ट फीडिंग के ऊपर कुछ भी असर नहीं पड़ता। ब्रेस्ट की साइज़ कितनी भी है, छोटी भी है या फिर लार्ज साइज़ है, कोई तो मिल्क प्रोडक्शन के ऊपर कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता। मेनली जो है कि सिर्फ BREAST ENLARGEMENT कोई इसीलिए करवाता है कि जो फिजिकल अट्रैक्टिवनेस जो है वो प्रोड्यूस करनी है, तो उसी के लिए जो है वो ये अलग-अलग तरीके यूज़ किए जाते हैं। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहला हम बात करेंगे कि जो न्यूट्रिशंस की बात करें कि आपको न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहे ब्रेस्ट टिश्यू के डेवलपमेंट के लिए, तो वो न्यूट्रिशंस आपको कहाँ से मिलेंगे। तो सबसे पहला न्यूट्रिशंस का सोर्स रहेगा आपके लिए ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, मतलब कि जो हरे पत्ते वाली जो सब्जियां होती है अलग-अलग, वो आपको खाने में इंक्लूड करनी चाहिए कि आप वीक में एक बार या फिर वीक में दो बार एटलीस्ट इस तरह की सब्जियां इंक्लूड करते हैं आपके डाइट के अंदर। फिर इसी के साथ साथ आपको बैलेंस डाइट अच्छे से लेना है कि जिसके अंदर आप कंज्यूम कर सकते हैं अलग-अलग सोया प्रोडक्ट, मतलब कि जो सोयाबीन जो हम कहते हैं उसके रिलेटेड जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स होती है, जैसे कि आप यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप सोयाबीन इंक्लूड कर सकते हैं डाइट के अंदर, सोया मिल्क आता है और सोयाबीन का जो फ्लोर आता है, जिसका जो आटा होता है वो आप यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग फूड प्रोडक्ट्स बनाने में, और सोया सॉस यूज़ कर सकते हैं, सोयाबीन ऑयल कंज्यूम कर सकते हैं, स्प्राउट्स वगैरह आप खा सकते हैं, फिर जो टोफू आता है वो भी आप इंक्लूड कर सकते हैं डाइट के अंदर। फिर तीसरा एक है इंपॉर्टेंट डाइट के अंदर इंक्लूड करना, वो है अलग-अलग डेयरी प्रोडक्ट्स। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप मिल्क वगैरह अच्छे से कंज्यूम कर सकते हैं रेगुलरली। फिर उसकी जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स होती है कि लाइक आप चीज़ ले सकते हैं, पनीर ले सकते हैं, योगर्ट वगैरह का आप यूज़ कर सकते हैं कि जिससे प्रॉपर आपको बॉडी को जो है वो फैट मिलता है और वो फैट धीरे-धीरे आपके, अ, ब्रेस्ट टिश्यूज़ के अंदर भी जमा होने लगता है कि जिससे, अ, उसका जो है वो डेवलपमेंट होने लगता है। फिर, अ, यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट है कि, कि जो फेनुग्रीक जो हम कहते हैं कि जिसको हम हिंदी में सिंपल मेथी के बीज कहते हैं, कि जो मेथी होती है वो हम यूज़ करते हैं अलग-अलग डाइट के अंदर, तो वो आपको इंक्लूड करना चाहिए आपके, अ, खाने पीने के अंदर कि जिससे भी ये प्रॉब्लम जो है वो आपका सॉल्व हो सकता है। फिर अलसी के जो बीज आते हैं कि जिसको हम फ्लैक्सीड कहते हैं, तो जैसे हमारा एक ट्रेडिशन है कि हम खाना खाने के बाद कई बार मुखवास वगैरह यूज़ करते हैं, तो उसमें आप ये इंक्लूड कर सकते हैं रेगुलरली। उसी के अलावा जो सौंफ होती है कि जिसको फैनल सीड कहते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं खाने के बाद या फिर किसी भी टाइप उसको जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। फिर अब बात आती है ड्राई फ्रूट्स की। तो नट्स भी यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं कि अगर आपके ब्रेस्ट टिश्यूज़ अच्छे से डेवलप नहीं हो रही तो उसको डेवलप करने के लिए, अ, आपको जो है वो अलग-अलग नट्स खाने चाहिए। ड्राई फ्रूट्स के अंदर जो भी आपको अलग-अलग पसंद हो, जैसे आप, अ, यहाँ पे आलमंड वगैरह देख सकते हैं, फिर पा-, अ, काजू वगैरह है, बादाम है, पिस्ता है वगैरह जो है आप यूज़ कर सकते हैं। फिर आगे बात आती है कि आपको डाइट में पपाया भी यूज़ करना चाहिए, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है ब्रेस्ट टिश्यूज़ को डेवलप करने के लिए। पर अब ध्यान ये रखना है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो ऐसे कंडीशन में आप उसको यूज़ ना करें।
अब बात आती है मसाज ऑयल्स की कि अलग अलग जो मसाज ऑयल्स अलग अवेलेबल होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो हम उसमें प्रॉपर नेचुरल रेमेडीज़ की बात करेंगे। तो जो फेनुग्रीक होता है कि जैसे हमने अभी मेथी की बात करी तो आप खाने में भी यूज़ कर सकते हैं, साथों साथ उसका ऑयल आता है तो वो ऑयल से अच्छे से जो है वो मसाज करना होता है, तो उससे भी ब्रेस्ट टिश्यूज़ जो है वो अच्छे से डेवलप होती है। तो ये एक ऑप्शन है। उसके अलावा समझो कि आप आलमंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, तो ये भी काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है। तो कई बार कॉम्बिनेशन में भी ऑयल यूज़ कर किया जा सकता है, जैसे कि आप मेथी का जो तेल है वो और ये आलमंड ऑयल दोनों को मिक्स करके भी अच्छे से मसाज कर सकते हैं। उसके अलावा कॉड लीवर ऑयल का भी एक यहाँ पे अच्छा ऑप्शन बनता है। फिर देखें तो ऑलिव ऑयल से भी आप मसाज कर सकते हैं अच्छे से। उसके अलावा दूसरा एक ऑप्शन बनता है शतावरी का जो ऑयल आता है वो आप खास इंक्लूड कर सकते हैं कि जिससे ब्रेस्ट टिश्यूज जो है वो अच्छे से डेवलप होती है। फिर आगे बात करें पेस्ट की, तो जो मसूर की जो दाल होती है उसकी पेस्ट बनाई जाती है कि मसूर की जो दाल होती है उसको अच्छे से भिगो कर रखा जाता है और फिर उसकी इस तरह से एक फ़ाइन पेस्ट तैयार की जाती है और ये फाइन पेस्ट को ब्रेस्ट के ऊपर जो है वो लगाना होता है और ये पेस्ट समझो कि अच्छे से ड्राई हो जाती है, उसके बाद जो उसको वॉश करना होता है। तो ये भी एक नेचुरल रेमेडीज़ बनती है ब्रेस्ट साइज़ को इंक्रीज़ करने के लिए। फिर अब दूसरे ऑप्शन हम देखें कि सबसे पहले हमने डाइट की बात की, फिर मसाज की बात की, उसी के साथ साथ ज़रूरी है एक्सरसाइज का, योगा वगैरह। तो यहाँ पे हम अलग अलग ऑप्शंस देखते हैं योगा के, जैसे कि गौमुखासन का ऑप्शन बनता है, बालासन का आपके पास ऑप्शन बनता है, चक्रासन है, भुजंगासन है, उसे उसके अलावा आप देखो तो डॉल्फिन पोज वगैरह है। तो ये जो अलग अलग योग और उसके आसन्स वगैरह है उसके वीडियोस आपको इंटरनेट पे अलग अलग साइट्स के ऊपर मिल जाएंगे कि वो भी आप यूज़ कर सकते हैं स्पेशली। फिर अगर इससे ठीक नहीं हो तो सर्जरी का ऑप्शन बनता है, पर हम यहाँ पे सर्जरी का ऑप्शन प्रमोट नहीं करेंगे because surgery का ऑप्शन जो है वो काफ़ी पेनफुल भी बनता है कई बार, एज वेल एज उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स भी है कि जिससे आ, हम स्पेशली एडवाइस यही करेंगे आपको कि कभी भी आपको सर्जरी जो है वो नहीं करवानी चाहिए because उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट है कि जैसे भी सबसे पहले हम साइड इफ़ेक्ट्स देखें तो ब्रेस्ट में पेन हो सकता है, उसके कारण इन्फेक्शन भी हो सकता है, फिर जो निपल्स और ब्रेस्ट के जो सेंसेशन होते हैं उसमें जो है वो असर आ सकती है, वो कम हो सकती है या फिर बढ़ सकती है। फिर इम्प्लांट की जो पोजीशन होती है वो चेंज होती जाती है जिसके कारण आपको अनकंफर्टेबल कई बार फील होता है। इम्प्लांट का लीकेज होना या फिर उसका रप्चर होना ये एक प्रॉब्लम हो सकता है कि जिसके कारण आपके ब्रेस्ट एरियाज के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है और स्केयर टिश्यूज़ का डेवलपमेंट भी हो सकता है। तो इसके कारण क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा आगे जाके आपके लाइफ में कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो ये ऑप्शन जो है आपको कभी भी जो है वो चूज़ नहीं करना है। जैसे हमने जो नेचुरल रेमेडीज़ की बात की एज वेल एज जो अलग अलग योगासन्स की हमने बात की, वो आपको जो है वो खासकर यूज़ करनी चाहिए। फिर आगे एक एडवाइस ये है कि आपके जो पैसे हैं वो आपको अलग अलग ऐसे प्रोडक्ट्स कि जो हम कई बार इंटरनेट पर आप समझो कि सर्च करोगे तो आपको ऐसे थंबनेल्स मिल जाएंगे, ऐसे कुछ आपको वीडियोस मिल जाएंगे कि आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी देते हैं कि आप ये प्रोडक्ट लगा लो, वो प्रोडक्ट लगा लो, ये यूज़ कर लो, वो यूज़ कर लो, पर वो आपको कभी भी यूज़ नहीं करे बिकॉज ये प्रोडक्ट्स जो है वो खास कर कैसी होती है, फेक होती है। तो आपके जो टाइम है एज वेल आपके पैसे है वो कभी भी वेस्ट नहीं करने चाहिए इस तरह के प्रोडक्ट के जो क्लेम करती है, और ये जो क्लेम होता है वो फॉल्स क्लेम होता है, कभी भी ये चीज़ें जो है वो असरदारक नहीं होती। जो हमने बात की नेचुरल रेमेडीज़ की वो ही आपको करना होता है और आपको साथ ही साथ पेशेंस भी रखना होता है बिकॉज कि ये ऐसा नहीं है कि कुछ दिनों में ही ये प्रॉब्लम जो है वो या फिर ये जो कंडीशन है वो चेंज हो जाए, आपको थोड़ा वेट करना होता है और ये नेचुरल तरीके होने से वो टाइम भी लेते हैं। फिर ये मेन ये बात है कि जैसे मैंने आपको समझा कि only use the natural remedies कि जो हमने यहाँ पे ये वीडियो के अंदर डिस्कस की, बिकॉज उसके अलावा जो भी आपको ऐसे तरीके यूज़ करोगे तो उससे शायद आपको साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह भी हो सकते हैं या फिर प्रॉब्लम और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग अलग बीमारियों के बारे में, दवाइयों के बारे में, मेडिकल कंडीशंस के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.